प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ग्रीन हाइड्रोजन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि जलवायु परिवर्तन अब भविष्य का नहीं बल्कि वर्तमान का संकट है। भारत स्वच्छ ऊर्जा के क्षेत्र में वैश्विक नेतृत्व कर रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि भारत ने अपनी पेरिस प्रतिबद्धताओं को समय से पूरा कर लिया है और हरित ऊर्जा की दिशा में तेजी से कदम बढ़ाए हैं। पिछले 10 सालों में सौर ऊर्जा क्षमता में 3000% से अधिक वृद्धि दर्ज की गई है। उन्होंने ग्रीन हाइड्रोजन को भविष्य के लिए महत्वपूर्ण बताते हुए इसे नवाचार और स्थिरता का नया रास्ता बताया। प्रधानमंत्री ने विश्वास जताया कि यह सम्मेलन वैश्विक बदलाव में अहम भूमिका निभाएगा।
Friends, India is committed towards creating cleaner and greener planet. We were the first among G20 nations to fulfill our Paris commitments on green energy. These commitments were fulfilled 9 years ahead of the target of 2030. India's installed non-fossil fuel capacity increased nearly 300% in the last 10 years. Our solar energy capacity increased over 3000% in the same period. But we are not resting on these achievements. We remain focused on strengthening existing solutions. We are also looking at new and innovative areas. This is where green hydrogen comes into the picture.
New videos की अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब करें Indian News को और बेल आइकन को दबाएं।
ये है इंदू ब्रॉडकास्टिंग प्राइवेट लिमिटेड और आप देख रहे हैं Indian News, हर पल, हर क्षण, हर सच।